नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Cricinformer में। तो ऑस्ट्रेलिया वर्सेस South Africa का जो तीन मैचों का टेस्ट श्रृंखला था वो खत्म हो गया है और अब WTC पॉइंट्स टेबल लगभग क्लियर हो गया है और क्वालिफिकेशन सिनारियो भी सारी टीम सारी टीमों की क्लियर हो गई है। लगभग अगर हम बात करें तो England, West Indies, Pakistan, New Zealand और बांग्लादेश क्वालिफिकेशन सिनारियो से बाहर है, क्योंकि अब इंग्लैंड को कोई भी मैचेज नहीं खेलने हैं। वहीं पाकिस्तान को भी WTC साइकिल के जो इस वाला साइकिल है इसमें कोई भी मैच नहीं खेलना है, न्यूजीलैंड को जरूर खेलना है, बांग्लादेश को भी नहीं खेलना है। तो न्यूजीलैंड भी लगभग क्वालिफिकेशन सिनारियो से बाहर है। और अगर हम बात कर लें जो नेक्स्ट डब्ल्यू मतलब इस WTC साइकिल के रिमेनिंग मैचेज के, वो है भारत और भारत और ऑस्ट्रेलिया भारत और ऑस्ट्रेलिया का चार मैचों का बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी, फिर South Africa और वेस्ट इंडीज का दो मैचों की टेस्ट सीरीज जिसमें South Africa होस्ट होगा, और वहीं श्रीलंका और न्यूजीलैंड की दो मैचों की टेस्ट श्रृंखला जिसमें श्रीलंका होस्ट होगा। तो ये तीन श्रृंखलाएं बची हुई हैं टेस्ट सीरीज की और इन्हीं तीन श्रृंखलाओं पर निर्भर होगा कि कौन टीम क्वालिफाई करती हुई नजर आएगी। अगर हम बात करें क्वालिफिकेशन सिनारियो की, शुरुआत करते हैं ऑस्ट्रेलिया से और एक बार देख लेते हैं WTC points table, updated point table है आठ तारीख को, जो आज आठ जनवरी है, उस आज के डेट का ये पॉइंट्स टेबल अपडेटेड है। जो ऑस्ट्रेलिया और South Africa का तीसरा टेस्ट मैच ड्रा रहा, उसके बाद ये पॉइंट्स टेबल है। अगर आप इस पर नजर डालो तो ऑस्ट्रेलिया 75.5 पीसीटी पॉइंट के साथ टॉप पे है। जरूर इनको एक सेटबैक जरूर आज के मैच में ये लगा कि ये आज अगर जीत जाते, ये मैच ड्रॉ नहीं रहता, बारिश कारण जो बारिश ने साउथ अफ्रीकन टीम को बचा लिया, अगर उसके कारण ये मैच ड्रा नहीं रहता तो ऑस्ट्रेलियन टीम अब तक एक एक ऐसी टीम बन जाती जो कि कंफर्म क्वालिफिकेशन अपना सुनिश्चित कर ले WTC के लिए। लेकिन अब ऑस्ट्रेलियन टीम के भी चांसेस थोड़े से डाउटफुल हैं। अगर वो भारतीय टीम से, अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलियन टीम के पहुंचने के चांसेस, तो अगर ऑस्ट्रेलियन टीम तब पहुंचेगी WTC के फाइनल में अगर वो भारतीय टीम को तीन एक, मतलब भारतीय टीम से एक मैच ड्रा करा लेती है या एक मैच जीत लेती है, तब ऑस्ट्रेलियन टीम के क्वालिफिकेशन चांसेस कंफर्म्ड हो जाएंगे और ऑस्ट्रेलियन टीम WTC के फाइनल में पहली ऐसी टीम बन जाएगी जो कि पहुंच जाएगी। तो ऑस्ट्रेलियन टीम को अब क्या करना है कि उनको भारत के खिलाफ एक मैच ड्रा कराना है या एक मैच जीतना है। अगर वो ऐसा करने में सफल हो जाते हैं तो वो अपने उनका मतलब वो कंफर्म्ड हो जाएंगे कि वो WTC के फाइनल में पहुंचेंगे ही पहुंचेंगे। तो ऑस्ट्रेलियन टीम को एक मैच जीतना ही जीतना है। अगर हम बात करें उनके बाहर होने के चांसेस के, तो वो तब बाहर होंगे कि अगर भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया को चार जीरो से हरा देती है और श्रीलंकन टीम जो न्यूजीलैंड के खिलाफ उनका दो मैचों का सीरीज है उसमें न्यूजीलैंड को दो जीरो से हरा देती है, फिर श्रीलंका टीम और इंडियन टीम फाइनल में पहुंच जाएंगी और ऑस्ट्रेलिया बाहर होती हुई नजर आएगी। तो अगर भा-, भारतीय टीम से ऑस्ट्रेलिया चार जीरो से हार जाती है और श्रीलंका अपने दोनों मैच जो न्यूजीलैंड के खिलाफ है दोनों जीतने में सफल हो जाती है तो ऑस्ट्रेलियन टीम बाहर हो जाएगी। अगर हम बात करें भारतीय टीम से अगर चार जीरो से ऑस्ट्रेलिया हार भी जाती है और श्रीलंका अपना एक भी मैच ड्रा या या हार जाती है न्यूजीलैंड के खिलाफ तो भी ऑस्ट्रेलियन टीम पहुंच जाएगी। तो ऑस्ट्रेलियन टीम के पहुंचने के चांसेस बहुत हैं। अगर वो चार जीरो से हार भी जाते हैं, अगर न्यूजीलैंड टीम श्रीलंकन टीम को हरा देती है एक भी मैच या ड्रा करा लेती है तो भी ऑस्ट्रेलिया पहुंच जाती है। और हमने ये भी देखा कि ऑस्ट्रेलियन टीम बाहर कैसे होती है, बाहर हो सकती है, बाहर एक ही केस पे हो सकती है, भारत के खिलाफ चार मैच से सीरीज हार जाए, व्हाइट वॉश हो जाए ऑस्ट्रेलिया का, और फिर श्रीलंका अपने दो के दोनों मैच न्यूजीलैंड के खिलाफ जीत जाए तो वहां पे ऑस्ट्रेलियन टीम बाहर हो जाएगी WTC के रेस से। तो ये तो क्वालिफिकेशन सिनेरियो था ऑस्ट्रेलियन टीम का। अब हम आते हैं दूसरी टीम जो कि सेकंड नंबर पे पॉइंट्स टेबल में है अभी तक, उसके क्वालिफिकेशन सिनेरियो के बारे में, तो उसको हम लोग डीपली एनालिसिस करेंगे। तीन चार केसेज हैं भारतीय टीम के WTC के फाइनल में पहुंचने के, तो वो केसेज हम लोग देख लेते हैं कि क्या-क्या केसेज हैं, कैसे कैसे भारतीय टीम WTC के फाइनल में पहुंच जाएगी। तो ये आपके स्क्रीन पे है कि कैसे भारतीय टीम के क्या-क्या चांसेज हैं। पहला जो सबसे आसान सा चांस है भारतीय टीम के लिए, किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहने वाला चांस कि मतलब स्वयं ही जीतें और स्वयं ही पहुंच जाएं। ऐसे में वो ऑस्ट्रेलियन टीम को अगर जो बॉर्डर गावस्कर चार मैचों की टेस्ट सीरीज है उसमें ऑस्ट्रेलिया को तीन जीरो या तीन एक की मार्जिन से अगर हरा देते हैं, मतलब एक मैच ड्रा अगर भी रह जाता है या तीन एक या चार जीरो की मार्जिन से ऑस्ट्रेलिया को हरा देते हैं तो वहां पे भारतीय टीम के भारतीय टीम क्वालिफाई कर लेगी। और अगर तीन एक तीन जीरो से हराते हैं तो ऑस्ट्रेलिया और भारतीय टीम दोनों क्वालिफाई कर लेगी। अगर चार जीरो से हराएंगे तो फिर ऑस्ट्रेलियन टीम को श्रीलंका और न्यूजीलैंड के सीरीज पे डिपेंडेंट रहना होगा कि उसका रिजल्ट क्या होता है। तो वहां पे हमने अभी पहले अपने वीडियो में डिस्कस किया कि अगर ऑस्ट्रेलिया चार जीरो से आ जाती है तो ऑस्ट्रेलियन टीम के क्वालिफिकेशन के चांसेस क्या रहेंगे। और अगर भारतीय टीम यहां पे हम बात करें तो तीन एक या तीन जीरो से, मतलब एक मैच हार भी जाए तो भी तीन एक से अगर ऑस्ट्रेलियन टीम से सीरीज जीत जाती है या तीन जीरो से जीत जाती है या चार जीरो से जीत जाती है तो वो क्वालिफाई कर लेंगे, उनको किसी और रिजल्ट पे डिपेंडेंट नहीं रहना होगा। तो ये तो बात थी कि कैसे भारतीय टीम स्वयं ही क्वालिफाई कर लेती है। अगर भारतीय टीम का ये दो दो मैच टेस्ट मैच ड्रा रहता है तो फिर भारतीय टीम के थोड़े से स्लिम चांसेस हो जा, हो जाएंगे, क्योंकि अब उनको उसके बाद अगर दो दो मैच का टेस्ट सीरीज ड्रा रहता है तो उनको अब न्यूजीलैंड सीरीज और श्रीलंका सीरीज पे डिपेंडेंट होगा होना पड़ेगा। वहां पे उनको देखना होगा कि श्रीलंका टीम कम से कम एक मैच हारती हुई नजर आए। अगर श्रीलंकन टीम एक मैच हारती हुई नजर आएगी वहां पे, अगर न्यूजीलैंड के खिलाफ एक मैच या एक ड्रा हो जाता है तो भारतीय टीम फिर से क्वालिफाई कर लेगी। अगर वहीं पढ़े तो win two test in BGT, New Zealand win और draw one out of two test versus Sri Lanka, मतलब दो मैच दो दो बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी ड्रा रह गई और श्रीलंकन टीम एक मैच हार जाती है न्यूजीलैंड से तो भी भारतीय टीम पहुंच जाएगी। अगर हम बात कर लेते हैं कि सीरीज ही भारतीय टीम हार गई तो हम बात कर लेते हैं जो तीसरा सिनारियो है कि अगर भारतीय टीम श्रृंखला ही हार जाती है टू वन से, दो वन रहता है अगर ये श्रृंखला अगर हार जाती है तब कैसे क्वालिफाई करेगी। तो उस सिनारियो में ये रहेगा कि जो West Indies versus South Africa का सीरीज है वहां वेस्ट इंडीज को एक मैच ड्रा या एक मैच हराना पड़ेगा South Africa को। और वहीं अगर बात करें New Zealand versus Sri Lanka series में तो वहां श्रीलंका को कम से कम एक मैच हारना ही पड़ेगा, ड्रा भी नहीं चलेगा, कम से कम एक मैच हारना पड़ेगा न्यूजीलैंड को, तभी जाकर भारतीय टीम क्वालिफाई कर पाएगी। तो अगर हम बात करें बेस्ट सिनारियो की भारतीय टीम की, तो वो ये है कि वो तीन एक से या तीन जीरो से ऑस्ट्रेलियन टीम को हरा दें या चार जीरो से हरा दें तो वो क्वालिफाई कर लेंगे। मतलब एक आसान तरीका कि तीन एक से भी अगर हरा देते हैं, एक मैच हारते हैं, तीन मैच जीत जाते हैं, वो डायरेक्ट क्वालिफाई कर लेंगे और वो ऑस्ट्रेलिया के साथ क्वालिफाई साथ में दोनों टीमें कर जाएंगी। फिर ये तो रहा भारतीय टीम का qualification scenario, best possible scenario हमने देखा। वर्स्ट पॉसिबल सिनारियो ये है कि दो दो से टेस्ट सीरीज ड्रा कर लें, फिर उसके बाद श्रीलंकन टीम का उम्मीद करें कि श्रीलंका एक मैच ड्रा हो जाए श्रीलंका का न्यूजीलैंड के खिलाफ, या न्यूजीलैंड टीम एक मैच हरा दे श्रीलंका को, तो भी वो क्वालिफाई कर सकते हैं। तो हमारे हिसाब से जो बेस्ट पॉसिबल सिनेरियो है कि भारतीय टीम अपने देश अपने सरजमी पे तो जरूर श्रीलंका को तीन एक से या तीन जीरो से हराने में कामयाब रहेगा। अगर ऐसा नहीं कर लेता तो दो दो भी अगर होता है तो फिर वहां पे हमें प्रे करना होगा कि श्रीलंका अपना एक मैच न्यूजीलैंड से हार जाए। अगर ऐसा नहीं होगा, अगर श्रीलंका दोनों मैच न्यूजीलैंड को हरा देगी और भारतीय टीम इस सीरीज में अगर दो दो ड्रा कराती है या दो एक से सीरीज हार जाती है, उस केस में अगर श्रीलंका दोनों मैच जीत जाती है तो फिर श्रीलंका ऑस्ट्रेलिया के साथ क्वालिफाई कर लेगा WTC के फाइनल में। तो ये तो भारतीय टीम के सिनारियोज थे जो कि काफी क्लियर कट है। भारतीय टीम को तीन जीरो, तीन एक या चार जीरो से ऑस्ट्रेलिया को हराना होगा। अगर दो दो भी कराते हैं सीरीज में तो फिर उनको डिपेंडेंट होना होगा अदर रिजल्ट में। अब हम बात कर लेते हैं श्रीलंकन टीम के क्वालिफिकेशन सिनारियो के चांसेस के बारे में कि कैसे श्रीलंकन टीम क्वालिफाई कर सकती है। वो आपके स्क्रीन पे एक बार WTC का पॉइंट टेबल लेते आते हैं। तो अगर हम देख लेते हैं तो श्रीलंकन टीम तीसरे स्थान पे है, इनके भी चांसेज काफी हैं, लेकिन ये डिपेंडेंट हैं अभी से रिजल्ट पे। अगर श्रीलंकन टीम के चांसेस के बारे में बात करें तो अगर भारतीय टीम तीन जीरो या तीन एक होता है सीरीज में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तो श्रीलंकन टीम के चांसेस खत्म हो जाएंगे और ये नहीं पहुंच पाएंगे। फिर ऑस्ट्रेलिया और इंडिया WTC के फाइनल में खेलते हुए दिखेंगे। अगर हम बात करें श्रीलंकन टीम पहुंचेगी कैसे, श्रीलंकन टीम इस हिसाब से पहुंचेगी कि अगर भारतीय टीम दो दो से ड्रा करा लेती है या भारतीय टीम चार जीरो से ऑस्ट्रेलिया को हरा देती है या भारतीय टीम दो एक से सीरीज हार जाती है ऑस्ट्रेलिया से, तब उस सिनारियो में श्रीलंकन टीम अपने दोनों मैच जीत जाती है न्यूजीलैंड से, तब जाकर ये WTC के फाइनल में पहुंच जाएंगे। श्रीलंकन टीम के चांसेस तभी बनते हैं जब भारतीय टीम या तो सीरीज हार जाए या दो दो से बराबरी कर ले या तो ऑस्ट्रेलिया को चार जीरो से हरा दे, तब जाकर श्रीलंका अगर अपने दोनों मैच जीत जाती है न्यूजीलैंड से, उस केस में ये ऑस्ट्रेलिया और इंडिया दोनों को पिप कर देंगे, आगे निकल जाएंगे और श्रीलंकन टीम WTC के फाइनल में पहुंच जाएगी। अगर हम बात करें इनके साथ कौन पहुंचेगा, अगर ऑस्ट्रेलिया को भारतीय टीम चार जीरो से हरा देती है तब श्रीलंकन टीम अगर न्यूजीलैंड को दोनों मैच हरा देती है तो श्रीलंका और भारत फाइनल में खेलते हुए दिखेंगे। अगर इंडिया तीन जीरो या तीन एक से हरा देती है तो श्रीलंकन टीम के चांसेस खत्म हो जाएंगे। अगर इंडिया दो एक से सीरीज हार जाती है या दो दो से सीरीज ड्रा रहता है और श्रीलंकन टीम अपने दोनों मैच न्यूजीलैंड को हरा देती है, ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका फाइनल में खेलते हुए दिखेंगे। तो जो मैक्सिमम चांसेज हैं वो ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और श्रीलंका के ही हैं। South Africa के चांसेज बहुत ही स्लिम है। बात करें England, West Indies, Pakistan, New Zealand, Bangladesh, तो ये लगभग रेस से बाहर हैं। तो अगर हम बात करें WTC के क्वालिफिकेशन सिनारियो में कौन प्रबल दावेदार है, तो ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, श्रीलंका तीन ऐसी टीमें हैं जिनके पहुंचने के चांसेस बहुत हैं। वहीं अगर हम बात करें South Africa, England, West Indies, Pakistan, New Zealand, Bangladesh, तो इनके चांसेस बहुत ही कम है। हमने देखा कि किस तरीके से भारतीय टीम क्वालिफाई कर सकती है, तो भारतीय टीम के लिए जो सबसे आसान तरीका है वो ऑस्ट्रेलिया टी को, टीम को तीन जीरो या तीन एक से हरा दें। अगर दो दो से ड्रा करा लेते हैं तो फिर उनको न्यूजीलैंड और श्रीलंका के सीरीज पर डिपेंडेंट हो जाएंगे। वहां श्रीलंका को एक मैच हारना पड़ेगा या एक मैच ड्रा होना पड़ेगा, तब जाके भारतीय टीम का WTC में फाइनल में सिक्योर्ड पोजीशन होगा। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप लोग अपना ध्यान रखे रहिए, कोविड से ध्यान रखे रहिए, सावधानी बरतते रहिए, मास्क पहनते रहिए, हैंड सैनिटाइज करते रहिए और दो गज की दूरी जरूर बनाकर रखिए। जय हिंद, जय भारत।